हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ कॉटन ड्रेसेस के बारे में। ये जो ड्रेसेस हैं ये मैंने अपनी बेटी के लिए बनाई थी। इनमें सबसे पहले ये फ़्रॉक है। ये वाली जो फ़्रॉक है इसके लिए मैंने यहाँ पे खादी का फैब्रिक लिया है। ये वाला खादी का फैब्रिक है और इस तरीके से इसका नेक डिज़ाइन किया है और ये बटन्स लगा के मैंने ये फैब्रिक के टसल्स लगाए हैं और एल्बो तक मैंने इसकी स्लीव ली है इस तरीके से। और यहाँ पे फैब्रिक की ये बेल्ट लगा के यहाँ पे मैंने ये डोरी डाली है। इस तरीके से मैंने इसको डिज़ाइन किया है। आप दिखाती हूँ आपको सेकंड फ्रॉक। इस वाली फ्रॉक में मैंने फ्रंट में यहाँ पे एक स्ट्रिप डाली है, बटन लगा के, फिर यहाँ पे थ्रेड के जो टसल्स ऐड किए हैं और साथ ही साथ ये स्लीव है, ये भी एल्बो तक ही है, पर इसमें ये वाली बेल्ट लगा के यहाँ पे थोड़ी सी फ्रिल अटैच की है। इस तरीके से इसको डिज़ाइन किया है। पीछे मैंने यहाँ पे जिप लगाई है और यहाँ पे जो कमर है, यहाँ पे जो मैंने इलास्टिक का यूज़ किया है, अंदर की साइड इलास्टिक लगाया है, तो इसको पहनने पे फिटिंग बहुत अच्छी आती है। तो सेम यही चीज़ मैंने इस वाले फ्रॉक के साथ भी यही है, इस पे भी मैंने इलास्टिक ऐड किया है अंदर की साइड, तो पहनने पे बहुत शानदार फिटिंग आती है इन फ्रॉक्स की। ये देखिए, इस वाली जो फ्रॉक है इसका बैक साइड दिखाऊं तो आपको मैं, ये पीछे की साइड ये जिप लगा है और इस तरीके से इसकी प्रॉपरली बढ़िया फिटिंग आती है। यहाँ पे इलास्टिक है ही, इसमें बेल्ट दिया है और इस तरीके से डोरी है, तो शानदार फिटिंग आती है इस फ्रॉक की। नेक्स्ट फ्रॉक है ब्लू कलर पे, इस पे मैंने पॉकेट लगाई है। मेरी बेटी को पॉकेट कम पसंद है तो मैंने बाकी फ्रॉक्स में नहीं डाली है, इसमें डाली थी। दो साइड पॉकेट है और वही सेम चीज़ यहाँ पे बटन्स और ये फैब्रिक, सॉरी फैब्रिक नहीं, थ्रेड के टसल्स डाले हैं और यहाँ पे रेड कलर की पाइपिंग लगा के फ्रंट पे मैंने यहाँ पे हुक डाले। इसमें जिप का यूज़ नहीं किया मैंने फ्रॉक में। इस तरीके से इसको कंप्लीट किया है। ये वाली मैंने सिंपल सी फ्रॉक बनाई है, वाइट कलर में है ये, थोड़ा सा ऑफ वाइट है कलर, और इसमें फ्रंट पे मैंने कॉटन की लेस का यूज़ किया है नेक पे और स्लीव में, और यहाँ पे भी मैंने अंदर की साइड इलास्टिक डाला है और ये देख सकते हैं प्योर कॉटन का फैब्रिक है ये। साथ ही साथ इस पर चिकन वर्क है, तो बहुत सिंपल भी है पर बड़ा वो अच्छा लुक आता है इस फ्रॉक का भी, सिंपल सोबर सा। अब दिखाती हूँ नेक्स्ट फ्रॉक। इस वाली फ्रॉक पे भी मैंने कॉटन लेस यूज़ करी है, नीचे ऐसे बॉटम में और ये फ्रंट में दो तरीके की लेस यूज़ करी है, एक तो सिंपल वाली और ये इस तरीके से टसल्स वाली लेस यूज़ करी है। और साथ ही साथ में इसमें मैंने थोड़ा वो थ्रेड वर्क भी किया है, ये देख सकते हैं। पहले मैंने यहाँ पे लेस अटैच करी है, उसके बाद में मैंने यहाँ पे थोड़ा धागे का काम करके यहाँ मोती लगाए हैं इस तरीके से, और यहाँ पे भी थ्रेड वर्क है इस।
इस तरीके से इसको कंप्लीट किया है। अब देखते हैं नेक्स्ट फ्रॉक। इस वाली जो फ्रॉक है, इस पर भी मैंने थ्रेड वर्क किया है और थोड़े सितारे भी लगाए हैं। इस तरीके से सितारों का यूज़ किया है और ये थ्रेड वर्क किया है। एक बर्ड बनाई है मैंने यहाँ पे टहनी पे बैठी हुई। एंकर की लच्छियाँ आती हैं, एंकर के जो धागे आते हैं उनको यूज़ किया है यहाँ पे। ये इनके कलर बिल्कुल नहीं जाते हैं, बहुत ही शानदार धागे आते हैं ये। इनसे जो थ्रेड वर्क इन्हीं से किया जाता है। और ये बारीक लेस लगाई है ये वाली यहाँ पे कमर पे, और यही मैंने बॉटम में डाली है। इस तरीके से इसको मैंने कंप्लीट किया है। इस वाली कॉटन ड्रेस में मैंने यहाँ पे शरारा बनाया है, लहरिया का फैब्रिक है ये, लहरिया पैटर्न में, और इसका मैंने शरारा बनाया है। ऊपर मैंने इसका टॉपर बनाया है। लॉन्ग कुर्ती नहीं दी है, शॉर्ट टॉपर टाइप बनाया है मैंने यहाँ पे। ये इसका नेक है। कई तरीके के लेस का यूज़ किया है मैंने, ये अलग है, यहाँ पे ये वाली अलग लेस है, यहाँ पे थोड़ी चुन्नट डाली है और ये इसकी स्लीव्स हैं इस तरीके से। और नीचे से आप देख सकते हैं, ये थोड़ा मैंने तिरछा कट किया है थोड़ा सा इस तरीके से। ये इसका टॉपर है और ये इसका शरारा है। ये ड्रेसेस मैंने काफ़ी टाइम पहले बनाई थी, अभी कुछ नया नहीं बनाया है। अभी जो भी अगर कुछ नया बनाऊंगी ज़रूर शेयर करूंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
कैसे दिल माने एक तुम्हें ना जाने क्यों ये दिल ना माने एक तुम्हें अनजाने। कैसे दिल माने एक तुम्हें ना जाने।